तो गाइस आज के वीडियो में मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ Top 10 Horror Games के बारे में। और हाँ, यहाँ पे ग्रैनी की बात नहीं चल रही है क्योंकि यहाँ पे हम लोग PC games की बात करने वाले हैं, मोबाइल games की नहीं। तो जो लोग ग्रैनी के लिए यहाँ पे आए हैं वो लोग वीडियो छोड़ के भाग सकते हैं। वैसे मैं मजाक कर रहा हूँ, तुम लोग भी देख सकते हो। देखो, पहले तो मैं तुम लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि इस वीडियो के अंदर इस लिस्ट में जितने भी games हैं वो एकदम Horror Games हैं, उनके हॉरर एलिमेंट्स की वजह से। मतलब ऐसा कुछ नहीं है भाई, बहुत सारे लोग सोचने लगते हैं कि ज़ॉम्बी गेम मतलब ही Horror Game होता है, जैसा बिल्कुल है नहीं। जैसे अगर तुम बात करो लास्ट ऑफ अस या फिर डाइंग लाइट जैसे games की, तो ये दोनों उतने ज़्यादा हॉर मतलब ऐसे तो टेक्निकली Horror Games ही है, पर फिर भी इसमें कोई हॉरर एलिमेंट नहीं है। जैसे लास्ट ऑफ अस की बात करो तो भाई उतना ज़्यादा कुछ हॉरर पंथी है नहीं उस गेम के अंदर। तो वैसे games को मैंने नहीं रखा है लिस्ट के अंदर, मैंने सिर्फ और सिर्फ एकदम प्रॉपर Horror Games को ही रखा है। नंबर 10 पे आता है FEAR. अब देखो, FEAR एक ऐसा गेम है जो कि Horror Game तो है ही, पर बहुत ज़्यादा अलग टाइप का Horror Game है। मतलब इसके अंदर तुम्हें हॉरर वाला फील तो आएगा ही, पर साथ ही में एक टाइप का टैक्टिकल शूटर जैसा गेम भी है ये। मतलब इसकी स्टोरी कुछ इस तरीके से है कि एक कंपनी होती है और उस कंपनी में मतलब कुछ ना कुछ अजीब सी हरकतें हो जाती हैं, जिसकी वजह से उस कंपनी में जितने भी कुछ स्पेशल टाइप के रोबोट्स होते हैं या फिर जो लोग डिज़ाइन किए होते हैं एक तरीके से सोल्जर्स, वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं और वो किसी को भी मारने पीटने लगते हैं। और उस कंपनी का सीईओ या फिर उस कंपनी का शायद से मालिक जो होता है वो पता नहीं कौन सी हरकतें कर रहा होता है, मतलब वो मुर्दा लोगों को खा पी रहा होता है। और हम लोग का मिशन ये होता है कि हमें उस बंदे को जाके मारना होता है जिसका नाम होता है फेटल। अब देखो, ये गेम तो आया था 2005 में, पर 2005 के हिसाब से इसके ग्राफिक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और साथ ही में इसके एआई की बात करें तो एआई भी मतलब एकदम टॉप क्लास है। और मतलब जिस तरीके से इस गेम के अंदर तुम्हें जो हॉरर एक्सपेक्ट देखने को मिलता है वो भी बहुत ज़्यादा कमाल है।
नंबर 9 पे जो गेम है उसका नाम है the floor is breathing. और जैसा कि गेम का नाम है भाई, इस गेम के अंदर फ्लोर जो है वो सच में ब्रीद कर रहा होता है। मतलब तुम सुन सकते हो गेम के अंदर कि भाई जो फ्लोर है वो उसमें से सांस लेने की आवाज़ आ रही है, ऐसा टाइप का। और बहुत ही हॉरर टाइप का भी गेम है ये, एक इंडी गेम है और ये बिल्कुल फ्री है, तो तुम मेन वेबसाइट पे जाके खेल सकते हो अगर तुम खेलना चाहो तो।
अब देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इस गेम के बारे में तो इस गेम के अंदर तुम्हें एक साइकोपैथिक किलर की स्टोरी बताई जाती है जिसने चार लोगों को मार के अपने घर के नीचे दफना रखा है। और वो जो चार लोग हैं उनकी डेड बॉडी वो ऐसा सोच पाता है या फिर फील कर पाता है कि उनकी डेड बॉडी जो उसके फ्लोर है उसके नीचे से सांस ले रही है, मतलब उनके सांस लेने की आवाज़ उसे सुनाई दे रही है। तो ये थोड़ा एक टाइप का साइकोलॉजिकल हॉरर तो मान सकते हो इस गेम को। और इसके अंदर भी हॉरर एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा है और साथ ही में गेम का साउंड डिज़ाइन भाई बहुत ही ज़्यादा मस्त है। मतलब जो जो तुम्हें जो पूरी तरीके से जो साउंड सुनाई देंगे उसकी वजह से बहुत ज़्यादा खतरनाक गेम बन जाता है। अब देखो, नंबर 8 पे जो गेम है उसका नाम है Resident Evil 2 Remake. और मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ तुम लोग क्या बोलोगे कि भाई Resident Evil के games उतने ज़्यादा डरावने नहीं होते, पर फिर भी हाँ भाई, मतलब Resident Evil के games इतने ज़्यादा बढ़िया हैं कि उन्हें तुम मिस कर नहीं सकते हो। मतलब
ऐसा नहीं है कि भाई डरावने नहीं होते, पर उतने ज़्यादा डरावने नहीं होते ऑफकोर्स। पर अगर तुम खेलना चाहो तो भाई तुम Resident Evil 7 खेल सकते हो। 7 सबसे डरावने games में से एक है और 2 जो है वो मुझे इतना ज़्यादा खास इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें स्टोरी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और हॉरर एलिमेंट भी बहुत ज़्यादा है। मतलब इस गेम के अंदर भाई तुम्हें एमओ पहली बात तो बहुत कम दिया जाता है और इस वजह से गेम और भी ज़्यादा डरावना हो जाता है। मतलब तुम्हें एमओ प्रोवाइड ही नहीं करते हैं भाई ये लोग, बहुत ही कम एमओ मिलता है। कभी कभार तो ऐसा हाल हो जाता है कि तुम्हारे पास ज़ीरो एमओ है और तुम्हारे सामने ज़ॉम्बीज़ ज़ॉम्बीज़ हैं और एकदम अंधेरा रहता है, पूरा अंधेरा वाला माहौल रहता है। बहुत ही खतरनाक टाइप का गेम है, साउंड डिज़ाइन बहुत बढ़िया है, स्टोरी बहुत बढ़िया है और लास्ट में जाते जाते गेम थोड़ा हॉरर से एक तरीके से चेंज होके तुम कह सकते हो एक्शन एडवेंचर टाइप हो जाता है तुम अगर कहना चाहो तो। पर हाँ, लास्ट का जो पार्ट है वो उतना ज़्यादा कुछ हॉरर नहीं है, पर शुरुआत के जितने भी पूरा वो जो पुलिस स्टेशन वाला पार्ट था वो बहुत ही ज़्यादा हॉरर है। तो भाई इस गेम को अगर तुमने नहीं खेला है तो तुम्हें ज़रूर ट्राई करना चाहिए और अगर तुम और भी Horror Game खेलना चाहते हो तो Resident Evil 7 of course try कर सकते हो। अब नंबर 7 पे जो गेम है उसका नाम है Hellseed और ये बड़ा ही पॉपुलर टाइप का Horror Game है। मतलब India में बहुत सारे यूट्यूबर ने इसको खेल रखा है और मेरे ख्याल से तुमने भी सुना होगा इस गेम के बारे में। अब देखो ये गेम तो एकदम टिपिकल नॉर्मल टाइप का Horror Game है। मतलब इसके भी अंदर तुम एक घर में होते हो और वहाँ पे तुम्हें बहुत सारे आइटम्स वगैरह इकट्ठा करके कुछ मिस्ट्री वगैरह सॉल्व करनी होगी, तो ऐसा टाइप का गेम है। पर फिर भी भाई इस जॉनरा में ये game one of the best है। मतलब इस गेम के अंदर भाई पहली बात तो साउंड डिज़ाइन एकदम अमेजिंग है, अंधेरा रहता है पूरा, जो एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं ये लोग बहुत ही इस टाइप का हॉरर एनवायरनमेंट रहता है। म्यूजिक भी जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा हॉरर है और साथ ही में जो घोस्ट रहती है इस गेम के अंदर वो भी मतलब भाई वो एकदम तुम्हें डरा के रख देगी, क्योंकि वो तुम्हें किसी कोने से हो सकता है देख रही हो या फिर हो सकता है कि वो तुम्हारे सामने सीधे आ जाए तुम्हारे साथ। तो मतलब जंप स्केयर भी है गेम के अंदर। तो ये गेम भाई ऑफ कोर्स तुम्हें ट्राई करना चाहिए अगर तुम Horror Games खेलना चाहते हो तो। अब नंबर 6 पे जो गेम है उसका नाम है Darkwood और Darkwood एक थोड़ा अलग टाइप का Horror Game है। मतलब इसके अंदर जो गेम प्ले मैकेनिज्म है वो भी एकदम डिफरेंट है और साथ ही में अगर बात करें इस गेम के हॉरर एलिमेंट्स की तो उसमें भी तुम्हें ज़्यादा जंप स्केयर वाली चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी, बल्कि वो तो देखने को मिलेंगी ही नहीं। एक अलग ही टाइप का गेम है और अगर तुम बहुत बड़े फ़ैन हो मतलब Horror Games के या फिर तुमने बहुत सारे Horror Games खेल रखे हैं, तब तुम्हें ये गेम ज़रूर ट्राई करना चाहिए। हो सकता है तुम उतना ज़्यादा डर ना लगे तुम्हें, पर फिर भी जिस टाइप का गेम है मतलब एकदम अलग ही फील आएगी तुम्हें इस गेम को खेलने में। देखो Darkwood एक हॉरर सर्वाइवल टाइप का गेम है जिसमें ना तुम्हें थर्ड पर्सन देखने को मिलता है ना फर्स्ट पर्सन, एक तरीके से टॉप व्यू से देखते हो तुम। और जैसा कि मैंने बताया कि भाई गेम प्ले भी अलग है, तो तुम्हें एक तरीके से एक जंगल में सर्वाइव करना पड़ता है। वहाँ पे तुम हाइड आउट बना सकते हो, बहुत सारे आइटम्स तुम्हें इकट्ठा करने पड़ेंगे और उससे सर्वाइव करोगे तुम।
तो एकदम अलग टाइप का गेम प्ले है। और साथ ही में गेम के अंदर भाई ये जो हॉरर एलिमेंट है, जैसा मैंने तुम लोग को बताया कि कोई जंप स्केयर वगैरह नहीं है, मतलब तुम्हें गेम के अंदर जो साउंड डिज़ाइन है, पहली बात तो भाई साउंड डिज़ाइन और म्यूजिक जो है गेम के अंदर वो एकदम अमेजिंग है। अब इस गेम के जो मोस्टली हॉरर एलिमेंट्स है वो डिपेंड करते हैं तुम्हारे सर्वाइवल पे, मतलब तुम्हें रात होने से पहले अपने हाइड आउट पे वापस पहुंचना होगा और अगर तुम नहीं पहुंचे भाई तो तुम्हारे पीछे ऐसे ऐसे जानवर पड़ेंगे और डीमंस पड़ेंगे कि तुम कुछ कर नहीं पाओगे। और साथ ही में गेम का जो एनवायरनमेंट रहता है, पूरा जो माहौल रहता है, जो लोकेशन रहती है और जो आर्ट स्टाइल है वो एकदम डिफरेंट टाइप का है। तो इस गेम को ज़रूर तुम्हें खेलना चाहिए अगर तुम हॉरर फैन हो तो। अब नंबर फाइव पे है Outlast 2। और आउटलास्ट अगर तुम नहीं जानते भाई तो मैं एक तरीके से तुम्हें बता सकता हूँ कि Resident Evil के रिसेंट जो games हैं उनकी तरह है। मतलब रिसेंट में तो वैसे रीमेक्स भी आए हैं, पर मैं बात कर रहा हूँ भाई Resident Evil 7 और 8 की, मतलब रीमेक्स को छोड़ के। तो थोड़ा फर्स्ट पर्सन टाइप है और स्टोरी भी बहुत बढ़िया है इन games की। तो भाई Outlast 2 भी वैसा ही गेम है, मतलब Outlast 2 की भी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। वैसे कुछ लोगों को उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आती लेकिन मेरे को बहुत बढ़िया लगी। और साथ ही में गेम प्ले भी काफ़ी ज़्यादा धांसू है और गेम के अंदर हॉरर एलिमेंट भी बहुत सारी है। मतलब कह लो कि कुछ भी हो सकता है भाई तुम्हारे साथ गेम के अंदर, मतलब कट सीन के भी अंदर तुम्हारे साथ कोई भी ऐसी घटना हो जाएगी जिसके बारे में तुम मतलब जो तुमने एक्सपेक्ट ही ना की हो। तो अगर Resident Evil के जो फर्स्ट पर्सन वाले games है वो तुम्हें पसंद आते हैं तो भाई ये गेम तुम्हें बहुत बढ़िया लगने वाला है। अब नंबर फोर पे जो गेम है उसका नाम है Silent Hill 2। और ये गेम देखो यार बहुत पुराना है, वैसे अगर हाल फिलहाल में देखा जाए तो इसका रीमेक भी आया हुआ है क्योंकि ये गेम ही इतना ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब देखो यार अगर किसी को नहीं पता इस गेम के बारे में तो ये एकदम मास्टरपीस गेम है। मतलब Horror Game में सबसे बेस्ट गेम में अगर इसका नाम नहीं आता है तो भाई समझ लो कि वो आदमी बांगड़ू है, और मैं बांगड़ू नहीं हूँ इसलिए मैंने इसको फोर्थ नंबर पे रखा है। अब देखो फोर्थ नंबर पे रखने का रीज़न यही है क्योंकि ये बहुत ही पुराना गेम है, 2001 में आया था और अभी हो सकता है तुम्हें ये गेम थोड़ा फीका लगे। अब देखो ये गेम भी Resident Evil की तरह थर्ड पर्सन और स्टोरी नैरेटिव पे ज़्यादा फोकस करने वाला गेम है। बस अंतर ये है कि भाई ये Resident Evil के गेम से थोड़ा ज़्यादा डरावना है। मतलब इस गेम के अंदर भाई स्टोरी पहली बात तो एकदम टॉप नॉच है, इससे बढ़िया स्टोरी तुम किसी भी Horror Game से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। और उसी के साथ अगर गेम प्ले की बात करें तो गेम प्ले भी काफ़ी बढ़िया है, 2001 के हिसाब से तो काफ़ी बढ़िया। साथ ही में इस गेम के अंदर जो मॉन्स्टर्स और डीमंस वगैरह होते हैं वो सब भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। जैसे इस गेम का जो मेन मॉन्स्टर है वो है पिरामिड हेड, और ये बंदा भाई बहुत ही ज़्यादा फेमस है और क्योंकि इसका डिज़ाइन भी पहली बात तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और साथ ही में बंदा जब तुम्हारे सामने होगा तो भाई तुम्हें लगेगा कि मतलब ये नर्क से चलता हुआ सीधे आ रहा है तुम्हें स्वर्ग पहुंचाने के लिए, मतलब इस टाइप का इसका डिज़ाइन है। काफ़ी ज़्यादा खतरनाक चीज़ें होती हैं गेम के अंदर, हॉरर एक्सपेक्ट भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो भाई इस गेम को तो तुम बिल्कुल मिस नहीं करना चाहोगे। नंबर थ्री पे जो गेम है उसका नाम है Until Dawn, और इसका भी रीमेक अभी हाल फिलहाल में ही आया है, लेकिन इसका जो गेम है Original गेम वो 2015 का ही है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए भाई, वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है तो तुम उसको भी खेल सकते हो। अब देखो इस गेम की अगर बात करें तो इस गेम के अंदर थोड़ा अलग टाइप का हमें जॉनरा देखने को मिलता है, मतलब तुम ऐसा कह सकते हो कि थोड़ा एडवेंचरस और थोड़ा थ्रिलर और थोड़ा थोड़ा साइकिक टाइप का इस गेम के अंदर नज़ारा तुम्हें देखने को मिलता है। तो काफ़ी खतरनाक मॉन्स्टर्स भी होते हैं भाई गेम के अंदर, बहुत ही ज़्यादा हॉरर थ्रिलर टाइप की चीज़ें होती हैं। तो ये गेम भी काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है और इसका गेम प्ले भी तुम कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है और काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट भी है। अब सेकंड नंबर पे है Visage, और Visage भी एक तरीके से तुम कह सकते हो कि Hellseed से थोड़ा मिलता जुलता है, उसी से सिमिलर है, मतलब उसी टाइप का घर होता है और फर्स्ट पर्सन गेम है। और देखो यार इस गेम के अंदर जो खास बात है वो ये है कि भाई मतलब इस गेम के अंदर जिस तरीके से म्यूज़िक और साउंड डिज़ाइन को यूज़ किया गया है वो काफ़ी ज़्यादा घातक है। और साथ ही में जो जो मॉन्स्टर होती है इस गेम के अंदर, मॉन्स्टर नहीं एक तरीके से भूतनी होती है, और ये डरावनी औरत भाई एकदम अलग ही टाइप की है। मतलब ये तुम्हारे पीछे पड़ सकती है कभी भी, बीच में कभी भी गायब भी हो सकती है, तुम्हारे आगे से जा सकती है, तुम्हें ऐसा लगेगा कि तुम्हारे पीछे ही है एकदम, तुम पलट के देखोगे तो कोई नहीं रहेगा। मतलब एक, एक तरीके से तुम कह सकते हो कि कॉन्जरिंग मूवी देख रहे हो, लेकिन मूवी की जगह तुम, तुम गेम खेल रहे हो एक तरीके से। अब जो दुनिया का Most Horror Game मुझे लगता है वो है From the Darkness, और ये गेम मेरे ख्याल से तुम लोगों ने बहुत सारे स्ट्रीमर्स को देखा होगा खेलते हुए। भाई ये गेम एक अलग ही टाइप का गेम है, मतलब अलग टाइप नहीं है वैसे अगर देखा जाए तो आइडिया सेम ही है, मतलब Hellseed और Visage जैसा मैंने बताया वैसा ही है, फर्स्ट पर्सन गेम है और एकदम वही वाली स्टोरी है कि भाई तुम एक घर के अंदर होगे और उससे तुम्हें बाहर निकलना होगा वगैरह वगैरह। पर जिस तरीके से इस गेम को एग्जीक्यूट किया है भाई इन लोगों ने, मैं कसम बता रहा हूँ, मतलब इस गेम के अंदर तुम्हें अलग ही टाइप के जंप स्केयर देखने को मिलते हैं। मतलब बहुत सारे games में क्या होता है ना भाई कि जंप स्केयर जो है वो उतने ज़्यादा मतलब एक्सपेक्टेड होते हैं, वो एक तरीके से तुम्हें पता होता है कि हाँ अभी मैं खिड़की से बाहर झाँकूंगा और तब तक कोई मेरे सामने आके लटक जाएगा। इस गेम के अंदर भाई एकदम अनएक्सपेक्टेड ही होता है, मतलब ऐसा तुम्हें लगेगा कि तुम स्टोरी के अंदर प्रोग्रेस कर रहे हो, तुम्हें कोई आइटम मिला है अभी अभी, पीछे मुड़ के देखोगे सीधे भूत तुम्हारे शकल के सामने घूर रहा है तुम्हें। और ऐसे टाइप के माहौल जब क्रिएट हो जाते हैं तो भाई काफ़ी ज़्यादा डरावना हो जाता है और अनएक्सपेक्टेड हो जाता है, और अलग ही अलग टाइप के रिएक्शंस तुम्हें देखने को मिलते हैं स्ट्रीमर्स के द्वारा।
Oh, that uh.
Yes. Oh, please stop.
तो हाँ भाई ये थी top 10 Most Horror Games की लिस्ट। और हो सकता है कि तुम में से बहुत सारे लोग ऐसा बोले कि भाई ये उतने ज़्यादा Horror Games नहीं है, पर मैं समझ सकता हूँ भाई क्योंकि हॉरर एक सब्जेक्टिव चीज़ है, किसी को कुछ डरावना लगता है कुछ नहीं लगता है। पर हाँ ये तो थी मेरी लिस्ट। अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि भाई कोई गेम यहाँ पे मिसिंग है या फिर होना चाहिए था तो तुम कमेंट करके बता सकते हो, और तुम्हें कौन सा गेम सबसे तुम्हारा फेवरेट Horror Game है वो भी तुम कमेंट में बता सकते हो। पर जो भी हो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।